Hello students of seventh standard, last video में हमने मैथ्स का फर्स्ट चैप्टर इंटीजर्स किया था, क्वेश्चन नंबर वन टू थ्री। आज हम करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर। इसमें हम एडिशन करेंगे। देखिए फर्स्ट नंबर एडिशन, दो इंटीजर्स दे रखे हैं। First one is minus eighteen and fourteen. Minus eighteen comma हटा के प्लस करेंगे क्योंकि हम एडिशन कर रहे हैं इसलिए प्लस लगाएंगे। फोर्टीन, दोनों साइन अलग अलग हैं, एक माइनस है एक प्लस है, इसलिए एटीन में से फोर्टीन माइनस करेंगे, फोर बचेगा। साइन बड़े वाले का आता है, इसमें बड़ा नंबर है एटीन, एटीन का साइन है माइनस, तो यहाँ माइनस आएगा। नेक्स्ट टू नंबर हम twenty six and thirty, three, minus twenty six, comma हटा के प्लस लगाएंगे, ब्रैकेट के अंदर माइनस थ्री, ब्रैकेट ओपन करेंगे, minus twenty six plus minus minus and three, twenty six और थ्री ट्वेंटी नाइन, साइन लगेगा माइनस क्योंकि दोनों ही नंबर माइनस के हैं। Okay, now fourth number four hundred, four hundred plus minus thirty one plus minus seventy one. Now see four hundred plus minus thirty one and minus seventy one, दोनों नंबर माइनस के हैं इसलिए हो जाएगा माइनस, इन दोनों को प्लस कर लेंगे, प्लस करने के बाद आएगा one hundred two. Okay, sign minus ही लगेगा क्योंकि दोनों ही नंबर माइनस के हैं, इसलिए माइनस वन हंड्रेड टू। अब फोर हंड्रेड में से अपन क्या करेंगे, वन हंड्रेड टू माइनस कर लेंगे क्योंकि ये फोर हंड्रेड प्लस का है और ये वन हंड्रेड टू माइनस का है। ओके, इसलिए ये हो जाएगा फोर हंड्रेड, पहले ब्रैकेट ओपन कर लेते हैं, plus minus minus one hundred two. Okay, अब फोर हंड्रेड में से वन हंड्रेड टू माइनस करते हैं तो ये आएगा two hundred ninety eight. Okay students, sign आएगा प्लस का क्योंकि बड़ा नंबर प्लस का है। ओके, तो ये आएगा टू हंड्रेड नाइन्टी एट प्लस का। Now see question number five, इसमें क्वेश्चन नंबर फोर में वन टू एंड फोर नंबर के क्वेश्चंस आपको अभी जस्ट मैंने समझाए। अब आप क्वेश्चन नंबर थ्री एंड फाइव, ये थ्री एंड फाइव इसकी घर पे खुद आप प्रैक्टिस करिएगा। Okay, now see question number five, subtract, subtract The first integer from the second in each case. Okay, इसमें सब्ट्रैक्ट करना है फर्स्ट इंटीजर को सेकंड इंटीजर में से। ओके, अब इधर देखिए, इसमें जो फर्स्ट इंटीजर है सिक्स, सेकंड है एटीन, तो फर्स्ट इंटीजर को माइनस करना है सेकंड में से, तो सेकंड वाला अपन इधर ले लेंगे। ओके, एटीन माइनस सब्ट्रैक्ट करना है तो माइनस लगाएंगे सिक्स। ओके, तो eighteen minus six twelve. Okay, sign बड़े वाले का होगा, प्लस का ही होगा। ओके, सेकंड वाला देखिए, सिक्स सब्ट्रैक्ट करना है, माइनस करेंगे, नंबर दे रखा है माइनस थ्री, ब्रैकेट में आ जाएगा minus three. Six minus minus क्या होता है, प्लस होता है। ओके, जब ब्रैकेट ओपन करेंगे तो इस माइनस को इस माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस माइनस क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है। Okay, six plus three is equal to nine आ जाएगा। Okay, now see question number fourth, minus seven, okay, subtract करना है, माइनस लगाएंगे, okay twelve, okay minus minus plus नहीं होगा क्योंकि ये पर मल्टीप्लाई नहीं कर रहे हैं, दोनों सेम नंबर है इसलिए दोनों क्या हो जाएंगे, प्लस हो जाएंगे। ट्वेल्व में सेवन प्लस करेंगे तो आ जाएगा नाइनटीन। ओके, और ये साइन हो जाएगा माइनस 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 ही रहेगा क्योंकि दोनों साइन माइनस के हैं। यहाँ पर माइनस माइनस प्लस हुआ था क्योंकि यहाँ पर अपने इसको मल्टीप्लाई किया था। जब ब्रैकेट ओपन करते हैं तो ये इस तरह से होता है, सिक्स माइनस को अपन क्या करते हैं, minus into minus. Okay, minus into minus क्या हो जाता है, यहाँ पर आकर ये प्लस हो जाता है। ओके, बट यहाँ पर अपन इसको माइनस नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर अपन ने दोनों नंबर को क्या करा है, ऐड कर लिया, तो ये माइनस के नाइनटीन हो गए। Okay, now student see question number six, find the value of, first number दे रखा है minus thirty seven minus in bracket minus fifteen and then minus two. Okay, see here, यहाँ पर क्या हो जाएगा माइनस थर्टी सेवन, देन इस माइनस को इस माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे, ब्रैकेट है, जब ब्रैकेट होता है तो फिर बाहर वाला जो भी साइन होता है उसको अंदर वाले साइन से मल्टीप्लाई करते हैं। माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस फिफ्टीन। जब साइन मल्टीप्लाई करते हैं, ओके, ब्रैकेट होता है तो मल्टीप्लाई करते हैं, सेम साइन होते हैं तो वो प्लस होता है, और अगर डिफरेंट साइन होते हैं तो माइनस होता है। सेम साइन अगर बाहर प्लस है, प्लस है, अंदर भी प्लस है तो प्लस ही आएगा, बाहर माइनस है अंदर भी माइनस है तो भी प्लस ही आएगा। सेम साइन प्लस होते हैं, डिफरेंट साइन माइनस होते हैं। देन माइनस टू, अभी देखिए ये भी माइनस है, ये भी माइनस है, ये प्लस है, तो दोनों माइनस है, इनको अपन प्लस वो कर लेंगे, ऐड कर लेंगे, तो माइनस के क्या हो जाएंगे thirty nine. Okay, minus thirty seven and then minus two, thirty seven के बाद thirty eight, thirty nine, then plus फिफ्टीन। ओके, अब इसमें जो साइन देखिए आप, बड़ा नंबर है ये है थर्टी नाइन माइनस का और फिफ्टीन है ये है प्लस का। अब थर्टी नाइन में से फिफ्टीन क्या कर लेंगे अपन, माइनस कर लेंगे। तो माइनस करेंगे, आप देखिए यहाँ पर आएगा ट्वेंटी फोर। थर्टी नाइन में से फिफ्टीन माइनस करिए ट्वेंटी फोर आएगा, साइन आएगा माइनस का। दोनों में से बड़ा नंबर है थर्टी नाइन, तो थर्टी नाइन जो ट्वेंटी फोर बचे हैं वो इसमें से बचे हैं, तो इसका साइन है माइनस, तो ये इसका आंसर है। तो स्टूडेंट्स आज हमने जो फर्स्ट चैप्टर है इंटीजर, इसका question number four, five and six करा है। आप इसे अपने मैथ्स की फेयर नोटबुक में करिएगा। आगे के वीडियो में अपन question number seven, eight and nine करेंगे। Okay, good, good bye all of you.